मैं आपको बताया था, मैंने आपको उस वाले पार्ट में जो हम लोग को आपने मास्टर साहब ने बताया था, जो हमारे दादा पीर ख्वाजा बशीर औलिया का चिल्ला था, Kali madiya जिसे बोलते हैं, काली कोठी। मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से यहाँ पर हम लोग जा रहे हैं। हमारे सारे लोग वहाँ का जगह पार कर रहे हैं। आइए मैं लेके चलता हूँ आपको, कुछ समय बाद Kali madiya भी दिखाऊंगा आपको किस तरीके से। देखिए यहाँ पे तार वार लगे हुए हैं, किस तरीके से हम लोग जा रहे हैं जहाँ पर हमारे पीर मुर्शिद हाजी सूफी बशीर औलिया मौजूद थे।
हाँ शाहरुख भैया।
क्या कर रहा है यार
अरे भगिया यार।
इतनी भयंकर का छोड़ रहा है। आराम से
जी मैं अभी वहाँ से आपको दिखाया था, मैं गुजर के आया हूँ। हमको नज़ारा हो गया है काली कोठी का, जहाँ पर हमारे पीर मुर्शिद हाजी सूफी बशीर औलिया ने चिल्ला किया था। आइए मैं कुछ समय बाद वहाँ पर पहुँच रहा हूँ और मैं आपको उनकी जो करामत थी, जो हमारे मास्टर साहब बता रहे थे, वहाँ पर सांप इस तरीके से लगड़ लटकते थे और यहाँ पर हमारे दादा पीर हाजी सूफी बशीर औलिया ने चिल्ला किया और लोगों को इस कोंच की सरजमीन को अपने करम से फैज़ आम किया। आइए मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहता हूँ। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये किस तरीके से टूटी हुई ये डली हुई है, आप देख रहे हैं किस तरीके से ये टूटी हुई है। और यहाँ पर आपको कंडीशन भी दिख रही होगी इसकी, ये काफ़ी पुरानी साल पुरानी बात है। आपको इसकी कंडीशन मैं बताना चाहता हूँ, ये जो कंडीशन है इसकी, ये किस तरीके की थी। यहाँ पर हमारे पीर मुर्शिद हाजी सूफी बशीर औलिया ने चिल्ला किया। और मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ, जहाँ पे मास्टर साहब ने बताया था कि यहाँ पर सांप लटक रहे थे, सांप जो लटक रहे थे तो आपको छोड़कर उनके मुरीद जो मास्टर साहब थे, दो तीन लोग उनको छोड़कर और यहाँ से चले गए उन्हें को। जी आप देख रहे हैं ये जो बनी हुई है नज़ारा, आप देखिएगा, इसको काली कोठी और Kali madiya के नाम से बोलते हैं। जहाँ पर आप देख रहे हैं किस तरीके से यहाँ जंगल चारों तरफ आप देख लें, कोई भी बस्ती नहीं, कोई भी वो नहीं, कोई भी उजाला नहीं। किस तरीके से हमारे पीर मुर्शिद ख्वाजा बशीर औलिया ने रातों को अपना जाग कर भूखे प्यासे रहकर चिल्ला किया और लोगों को अपने करम से फैज़ आम किया। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये आप देख रहे हैं किस तरीके का जंगल है घना हुआ, और यहाँ पर ना पानी की व्यवस्था है, ना नल है, ना ट्यूबवेल है, कुछ भी नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ ये किस तरीके से यहाँ पर जो है ये Kali madiya ये पूरे जंगल के बीचों बीच में मौजूद है। यहाँ के लिए ना रोड कोई रोड है ना कोई गाड़ी है। यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको, हमारे बुजुर्ग ने बताया है कि यहाँ पर एक नाग, एक जो नाग था सात फन वाला, वो यहाँ पर बैठा रहता था परमानेंट, चाहे वो रात हो चाहे दिन, यहाँ पर परमानेंट बैठा रहता था। और यहाँ पर किस तरीके से हमारे सरकार जो अंदर चिल्ले में मौजूद थे और यहाँ पर वो बैठा रहता था और रखवाली करता था। मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी अंदर जाने की जगह नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो मठिया है वो बंद कर दी गई है। काफ़ी टूट फूट गई है, लोगों को नुकसान ना हो पाए इस मारे ये मठिया बंद कर दी गई है। और मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मठिया का नज़ारा। यहाँ पर बताया जा रहा है किस तरीके से सांप लटके हुए थे, एक सात फन वाला नाग यहाँ पर बैठता था और रखवाली करता था। हमारे पीर मुर्शिद ने किस तरीके इस जंगल में इस जंगल में चिल्ले किए और लोगों को अपने करम से फैज़ आम किया। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, मैं सूफ़ी समीर खान फैजानी आपसे बस इतनी इंतज़ार करता हूँ। हमारी चैनल हाजी सूफ़ी बशीर औलिया के नाम से, तो कृपया हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे बेल आइकन के बटन को दबा दें। अस्सलाम वालेकुम। और आगे की जानकारी मैं आपको थोड़ा अभी लिख लूँगा, यहाँ से आपने देखा था किस तरीके के जंगल है, निकलने के बाद मैं आगे की जानकारी दूंगा। अस्सलाम वालेकुम।